Friends, welcome back to my channel. और आज एक और प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लेकर मैं आई हूँ, वो है वेजाइनल एरिया में चुभन होना। कभी कभी हमें वेजाइनल एरिया में चुभन, सुई सी चुभन होती है, ये क्यों होती है, आज हम इसी पे बात करेंगे। तो अगर वीडियो की जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, आपका कोई क्वेश्चन है तो कमेंट्स करना। तो फ्रेंड्स, महिलाओं में ना कुछ ना कुछ चलता ही रहता है, ऐसा ही एक प्रॉब्लम है vagina में चुभन होना, जो कि हमेशा नहीं होता, कभी-कभी होता है। अक्सर period चल रहे होते हैं जब होता है, तो ये कुछ टाइम के लिए पिंच सा करता है, आपको कोई सुई सी चुभन सी होती है। तो ये क्यों होती है, इसका क्या रीजन है, इसके लिए क्या treatment है, चलिए देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स, vagina में चुभन होना इंडिकेट करता है कि आपकी vagina या तो बहुत ज़्यादा गीली है, ये नमी के कारण हो सकता है, सूजन के कारण हो सकता है, या फिर कभी-कभी इन्फेक्शन के कारण भी हो सकता है। इसके अलावा जो लोग पानी कम पीते हैं उन लोगों में भी ये देखने को मिल सकती है। वो, उनका जो हाइड्रेट होना जरूरी होता है vagina को हेल्दी रखने के लिए। अगर आप कभी देखा होगा बाहर जाते हैं, आप पानी नहीं पीता पी पाते हैं, बहुत ज़्यादा बिजी रहते हैं, फिर आप यूरिन पास करते हैं तो आपको जलन के साथ में चुभन हो सकती है। या फिर आपका जो period चल रहा होता है तीन चार दिन, तीसरा या चौथा दिन जब आपका फ्लो बहुत ज़्यादा होता है, उस कारण से भी आपको ये चुभन देखने को मिल सकती है, क्योंकि उस टाइम लगातार आप गीले रहते हैं, वो एरिया गीला रहता है, इन्फेक्शन के चांसेस रहते हैं, पैड से आ, आपका vagina टच में रहता है, जिसके कारण से ये चुभन देखने को मिल सकती है। तो फिर क्या करें, ये होने का नॉर्मली रीजन यही होते हैं, इसमें कोई डरने या चिंता करने की बात नहीं होती है। तो ये कुल मिलाकर या तो आपकी vagina में इन्फेक्शन है, या फिर सूजन है, या आपने पानी कम पिया है, इस कारण से इस तरह की जो सिम्टम है वो देखने को मिल सकते हैं। तो इनका treatment भी नॉर्मली होगा, जैसे कि आप अच्छे अंडरवेयर पहने, कॉटन के पहने, पानी खूब पिए, अच्छे से अपना हाइजीन का ध्यान रखें। सबसे ज़रूरी होता है आप वाटर का इस्तेमाल ज़्यादा करें, ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएंगे तो इस तरह की दिक्कत जो है नहीं होती है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये प्रॉब्लम हो रही है तो सबसे पहले आपको पानी है बहुत सारा पीना है, यानी पाँच लीटर पानी आपको डेली पीना है। इसके बाद सेकेंड है आपको मीठा कम खाना है। थर्ड है अगर आपको डॉक्टर ने ऑइंटमेंट दिया है लगाने को तो उसका यूज जरूर करें। कॉटन के अंडरवियर पहने और हाइजीन का पूरा ध्यान रखें। इसके अलावा आप केले का गूदा और आंवला, केले का गूदा आंवले के रस में मिला करके मिश्री के साथ यूज करना है, तो इससे क्या होता है आपको इस समस्या से निजात मिलती है।
नेक्स्ट होता है नीम के पत्ते का पानी बना लेना है आपको। नीम के आठ दस पत्ते लेकर पानी को उबाल लेना है और इसको ठंडा करके यूज करना है वॉश करने के लिए। तो ये भी आपके vagina के लिए काफी अच्छा उपाय होता है। अगर आपको जलन हो रही है तो इसके लिए आप कुछ दवाइयां ले सकती हैं, कुछ जेल है उनका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो आई होप आपको जानकारी पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका कोई क्वेश्चन है तो कमेंट्स करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।